अब हम सेट के उपर मुक्तलिफ आमाल है जो सबसे पहला है दो सेट का इनकता के बारे में पढ़ेंगें इनकता क्या होता है चलिए आज़े देखते हैं मान लीजिए एक ऐसा सेट है जिसके अंदर X, U, V और W यह अरकान है और सेट B है सेट B में X, Y, Z तो हम A और B सेट का इनकता यानि इंटरसेक्शन इस अलामत को इनकता कहते हैं तो दोनों सेट में मौझूद मुश्टरिक रुक्न को ही हम इनकता कहेंगे तो यहाँ पर आपने देखा A इनकता B या B इनकता A दोनों एक ही कहलाएंगे एक ही चीज़ कहलाएंगी जिसमें सिर्फ एक ही यानि X जो रुक्न है वो common है अगर हम इसे वेन खागे के जरिये समझाए तो कुछ इस तरह से होगा मान लिजिए यह सेट A है यहाँ पर U, V, W और यह सेट B है यहाँ पर Y और Z और दोनों में यह X इस तरह से common है मुश्टरिक है तो इस तरह से हम दोनों सेट को वेन डायगराम के जरिए समझा सकते हैं चलिए एक और मिसाल लेकर देखते हैं आपको एक्जाम में कुछ इस तरह से भूला जा सकता है मान लिजिए यह सेट E है और यह सेट F है E में 2, 6 और सेट F में 3, 4 और 5 इस तरह से आदा दिये गए हैं और आपको शकल का मुशाइदा करते हुए यानि वेन डायगराम का मुटाला करते हुए आपको बोला जाता है कि वह दोनों सेट के अरकान लिखिए तो आप इस तरह से सेट E में क्या लिखेंगें 2, 3, 4, 5, 6 और F में 3, 4, 5 आप इस तरह से बता देंगें और आपको साथ ही साथ ये भी पूछा जाएगा कि दोनों सेट के इनकता लिखिए तो E, इनकता F किस तरह से लिखिएगें? दोनों में common point क्या है? 3, 4, 5 तो इस तरह से हम लिख देंगे 3, 4, 5 तो ये दो सेट का इनकता इस तरह से लिखा जाता है तो बहुती सिंपल और आसान टॉपिक है इसके इस्तेमाल आने वाली मश्क में 1.4 में इस्तेमाल होने वाल है तो उम्मीद आप बहुत अच्छे तरीके समझ के होगे ऐसे मजीद वीडियोस के लिए हमारे चनल पर बने रहे हैं और देखतेरे खानस अकैडमी शुक्रिया